Biotechnology and its application, ठीक है, चलो एप्लीकेशन की बात कर लेते हैं बेटा। एप्लीकेशन की अगर हम बात करें तो एप्लीकेशन तो बहुत सारे, लेकिन दो मेन एप्लीकेशन हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। एक तो एग्रीकल्चर में और दूसरा एप्लीकेशन हम पढ़ेंगे मेडिसिन में, ठीक। तो पहले एग्रीकल्चर की बात कर लेते हैं। ग्रीन रिवोल्यूशन का एक पॉइंट यहाँ दिया गया कि ग्रीन रिवोल्यूशन से फसल की पैदावार तीन गुना बढ़ गई, लेकिन ज़्यादातर जो इंक्रीज हुई थी वो किस वजह से हुई थी? Mainly due to the use of better management practices and use of the agrochemical की वजह से ज़्यादातर फसल की पैदावार बढ़ी थी। किसी भी प्लांट, बैक्टीरिया, फंजाई, एनिमल जिसके जीन में कोई मॉडिफिकेशन कर दिया जाए जानबूझकर, उसे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहा जाता है। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जैसे गोल्डन राइस जो कि विटामिन ए एनरिच्ड होता है, विटामिन ए एनरिच्ड होता है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास सबसे पहला एग्जाम्पल है बीटी कॉटन, ठीक है, बीटी कॉटन। तो बीटी कॉटन में जो बीटी होता है बेटा, बीटी टॉक्सिन को प्रोड्यूस करता है बैसिलस थुरिंजेंसिस, और यहीं से बीटी टर्म बना है, ठीक है। अब बीटी कॉटन के अलावा BT corn, rice, tomato, potato, soybean, इन सबको भी डेवलप किया गया है। तो बीटी कॉटन की अगर हम बात करें तो बीटी कॉटन में बैसिलस थुरिंजेंसिस बैक्टीरिया के कुछ स्ट्रेन इंसेक्ट को किल करते हैं, जैसे लेपिडोप्टेरन टोबैको बडवर्म और आर्मी वर्म को बीटी मार सकता है, सिलोप्टेरन बीटल को, डिप्टेरन फ्लाइज और मॉस्किटो को किल कर सकता है। जो बी, बीटी बैक्टीरिया है बेटा, ये इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है और ये insecticidal BT toxin protein inactive protoxin के फॉर्म में पाई जाती है। लेकिन जब इंसेक्ट इसको निगल जाता है इनएक्टिव टॉक्सिन को, तो ये कन्वर्ट होती है एक्टिव फॉर्म में, कहाँ पर? Alkaline pH of the gut, mid gut में, है ना, मिड गट में एल्कलाइन पीएच में एक्टिव हो जाती है और मिड गट एपिथेलियल सेल से बाइंड करके पोर क्रिएट करती है और इससे अल्टीमेटली इंसेक्ट की डेथ हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर जो आ, आपको क्या ध्यान रखना है कि जो क्राई वन ए सी और cry two A B gene है, ये कंट्रोल करते हैं बॉल वर्म को, कॉटन बॉल वर्म को। Cry one A B control करता है कॉर्न बोरर को। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो आपको यहाँ पर ध्यान रखनी, ठीक, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो आपको ध्यान रखनी, ठीक है। आगे बढ़े, pest resistant plant, plus pest resistant plant में हमारे पास है टोबैको प्लांट। टोबैको प्लांट की रूट में एक nematode Meloidogyne incognita infection cause करता है, जिससे बचने का तरीका है आरएनए इंटरफेरेंस। आरएनए इंटरफेरेंस में क्या करते हैं? साइलेंसिंग ऑफ एमआरएनए, एमआरएनए की साइलेंसिंग करते हैं कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्टैंडर्ड आरएनए के द्वारा, ठीक है। अब मेडिसिन की बात कर लेते हैं बेटा। मेडिसिन के फील्ड में क्या यहाँ पर कंट्रीब्यूशन है? अभी तक तीस रिकॉम्बिनेंट दवाइयाँ पूरे दुनिया भर में ह्यूमन यूज के लिए बनाई गई हैं और इनमें से बारह दवाइयाँ ऐसी हैं जिनकी इंडिया में मार्केटिंग की जा रही है। इनमें से एक हमारे सिलेबस में इंसुलिन, ठीक है, इंसुलिन की बात करें तो इंसुलिन यहाँ पर जो आप देखो इंसुलिन बनता कैसे, जब इंसुलिन की सिंथेसिस होती है तो पहले प्रो इंसुलिन बनता है। प्रो इंसुलिन में तीन चेन होती है बेटा, इसमें तीन चेन होती है, एक ए चेन होती है, ठीक है, एक बी चेन होती है और एक सी चेन होती है। जब मैचुरेशन होता है तो सी चेन अलग हो जाती है और ए और जो बी चेन होती है आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा जुड़ जाती है और मैच्योर इंसुलिन का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इंसुलिन की अगर हम बात करें बेटा तो इंसुलिन 1983 में एली लिली नाम की एक अमेरिकन कंपनी ने डीएनए के दो सीक्वेंस तैयार कराए और उनसे इंसुलिन की ए और बी दो चेन का फॉर्मेशन किया, ठीक है। तो ये बस आपको ध्यान रखना है, एली लिली कंपनी ने 1983 में ह्यूमन इंसुलिन को बनाया और ह्यूमन इंसुलिन को बनाने के बाद इसकी मार्केटिंग स्टार्ट की। जीन थेरेपी की बात करें, जीन थेरेपी एक ऐसी कोशिश है जिसके द्वारा हम उन बीमारियों को सही कर सकते हैं जो बीमारियां किसी चाइल्ड या एम्ब्रियो के जीन में पाई जाती हैं, उन बीमारियों को हम सही कर सकते हैं। पहली जो जीन थेरेपी की गई थी 1990 में की गई थी फोर ईयर ओल्ड गर्ल में, जिसमें एडिनोसिन डी एमिनेज यानी एडीए की डिफिशियंसी थी, उसमें इसका यूज किया गया। ये एंजाइम जरूरी होता है इम्यून सिस्टम के फंक्शन के लिए। The disorder is caused due to deletion of the gene for the adenosine deaminase, ठीक। अब कैसे इसको ट्रीट करते हैं? एडीए डिफिशियंसी को बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन के द्वारा, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी के द्वारा कर सकते हैं ना, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी के द्वारा तय कर सकते, सही कर सकते हैं। लेकिन ये दोनों अप्रोच कंप्लीटली क्यूरेटिव नहीं है, ठीक, कंप्लीटली क्यूरेटिव नहीं है। तब फिर हम क्या करते हैं, जीन थेरेपी में यहाँ पर क्या कहता है, लिम्फोसाइट पेशेंट के ब्लड से निकाल के उनको कल्चर करते हैं, फंक्शनल एडीएस सी डीएनए को रेट्रोवायरस का यूज करके लिम्फोसाइट में इंट्रोड्यूस करते हैं और फिर से पेशेंट में हम इनको डाल देते हैं। लेकिन ये सेल इमॉर्टल नहीं, इसलिए ये भी टेम्पोरेरी मेथड ही हो जाएगा। लेकिन परमानेंट मेथड क्या है, अगर gene isolate from marrow cell producing ADH introduced into cell at early embryonic stages, it could be a permanent cure. अगर अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में इंट्रोड्यूस कर देंगे तो ये परमानेंट क्योर हो सकता है। मॉलिकुलर डायग्नोसिस, कन्वेंशनल मेथड कौन से डायग्नोसिस के, सीरम और यूरिन एनालिसिस जिनसे हम अर्ली डिटेक्शन नहीं कर सकते। Recombinant DNA technology, polymerase chain reaction और एलाइजा, ये ऐसी टेक्निक है जिनसे हम अर्ली डायग्नोसिस कर सकते हैं, अर्ली डायग्नोसिस कर सकते हैं, ठीक है। पीसीआर की अगर हम बात करें बेटा तो पीसीआर को रूटीन टेस्ट के तौर पे यूज करते हैं एचआईवी सस्पेक्टेड पेशेंट के अंदर, ठीक है। साथ ही साथ इससे हम कई सारे जेनेटिक डिसऑर्डर का पता लगा सकते हैं। पीसीआर से हम कैंसर पेशेंट में जीन के म्यूटेशन का पता लगा सकते हैं। सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए आरएनए जिसमें रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल को टैग किया जाता है उसे हम प्रोब के नाम से जानते हैं। ELISA is based on the antigen antibody interaction. तो जितनी लाइनें मैं टिक कर रहा हूं इतना अच्छे से याद करिएगा। ट्रांसजेनिक एनिमल किसे कहते हैं बेटा? ट्रांसजेनिक एनिमल की बात करें तो एनिमल जिनमें किसी दूसरे का जीन अपने आप को एक्सप्रेस करता हो उन्हें ट्रांसजेनिक एनिमल कहते हैं।
Transgenic rat, rabbit, pig, sheep, cow, fish ये सभी बनाए गए, लेकिन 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 95% से ज़्यादा जो ट्रांसजेनिक एनिमल है वो माइस। इनका रोल क्या है? नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट में इनका रोल है। जैसे इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर यहाँ पर आपको दिया गया होगा, हाँ insulin, insulin like growth factor ये आपको याद कर लेना। Study of disease, study of disease, disease की स्टडी करने के लिए जैसे यहाँ पर ट्रांसजेनिक मॉडल बनाए गए किसके लिए? Cancer, cystic fibrosis, rheumatoid arthritis और अल्जाइमर के लिए, है ना। कार आप याद करोगे, कार के लिए ट्रांसजेनिक मॉडल है। बायोलॉजिकल प्रोडक्ट की अगर बात करें तो अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन को इम्फाइसिमा के ट्रीटमेंट के लिए यूज, बना, यूज किया जाता है। इसी तरह से फिनाइल कीटोन्यूरिया और सिस्टिक फाइब्रोसिस के ट्रीटमेंट की कोशिश हम कर रहे हैं ऐसे प्रोडक्ट बनाने की। 1997 में पहली ट्रांसजेनिक काउ रोजी को प्रोड्यूस किया गया, जिसके मिल्क में 2.4 ग्राम पर लीटर क्या है, ह्यूमन अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन है। वैक्सीन सेफ्टी, वैक्सीन सेफ्टी में आपको याद करना है कि ट्रांसजेनिक माइस का यूज किया गया था पोलियो वैक्सीन की सेफ्टी को चेक करने के लिए, और इसी तरह केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग भी करते हैं। इथिकल इश्यूज की बात करें, इथिकल इश्यूज लोग भूल ही चुके हैं ना, इथिकल इश्यूज किसी की भी कॉपी कर लो, है ना, किसी की किताब छाप लो। यहाँ पर एक है GEAC, genetic engineering approval committee. Genetic engineering approval committee जो डिसीजन लेती है validity of GM research, safety of introducing GM organism to public services. इसके अलावा अगर हम बात करें राइस के बारे में बेटा, तो राइस का जो इतिहास है बहुत पुराना। इंडिया में राइस की दो लाख से ज़्यादा वेराइटीज हैं और 27 डॉक्यूमेंटेड वैरायटी बासमती राइस की इंडिया में उगाई जा रही हैं। 1997 में अमेरिकन कंपनी ने बासमती राइस का US patent and trademark office से पेटेंट करवा लिया गैर कानूनी तरीके से, है ना, गैर कानूनी तरीके से, और इसको इसने बेचना स्टार्ट कर दिया। इसी तरह टर्मरिक और इसी तरीके से जो टर्मरिक और नीम है इनका भी गलत तरीके से पेटेंट कराने की कोशिश की गई अमेरिकन कंपनी के द्वारा। इसी को हम बायोपायरेसी कहते हैं। बायोपायरेसी का मतलब क्या है? Use of bio resources by multinational companies and other organisation without proper authorisation from countries and people concern without compensatory payment, बिना कोई कंपनसेटरी पेमेंट दिए हुए, बिना पूछे हुए, है ना, विदाउट प्रॉपर ऑथराइजेशन, बिना पूछे हुए दूसरे के प्रोडक्ट को बेच रहे हैं, यूज भी नहीं कर रहे हैं, बेच रहे हैं, दैट इज कॉल्ड बायोपायरेसी, है ना, इसी को हम बायोपायरेसी के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान रखनी है, NCERT ने लिखा है कि Indian patent bill, Indian parliament में, इंडियन पार्लियामेंट ने भारतीय संसद में, है ना, भारतीय संसद में हाल ही में क्लियर किया गया second amendment in the Indian patent bill. Indian patent bill में सेकेंड अमेंडमेंट किया गया, द्वितीय संशोधन किया गया है। दस मिनट में चैप्टर खल्लास।